हेलो, आज हम लोग आई मेकअप करने जा रहे हैं। ये एंगेजमेंट, ब्राइडल डे मेकअप सब पे जाएगा। मैं यहाँ पे क्रेलॉन डर्मा पैलेट का बेस बनाऊंगी क्योंकि डर्मा का बेस काफ़ी अच्छा होता है।
आप चाहें तो डर्मा से कंसीलिंग कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा डार्क सर्कल हाइड करना है तो आप इसको कंसीलर में यूज़ कर सकते हैं। ये फुल कवरेज देता है आपको। और मैंने इसे ऑफलाइन ख़रीदा है। अगर आप पटना से बिलोंग करते हैं तो बोरिंग रोड में इसका खुद का शॉप है जहां डर्मा का सारा प्रोडक्ट अवेलेबल होता है। और अगर आप ऑनलाइन परचेज़ करना चाहते हैं तो क्रोम में जाकर डर्मा का डायरेक्ट साइट से आप परचेज़ कर सकते हैं। बेसिकली आज हम लोग Glitter Eyemakeup करेंगे, जो ब्राइड इंगेजमेंट सब पे जाएगा। आप चाहें तो लाइट ग्लिटर डालकर पार्टी मेकअप में भी यूज़ कर सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस तरह का Eyemakeup चाहते हैं, लाइट चाहते हैं, हैवी चाहते हैं। ये बहुत इजी होने वाला है, बहुत जल्दी आप सीख जाओगे, बहुत इजी होने वाला है। अब बिल्कुल एक दो कलर के साथ हम लोग इसको खेलना है, अप्लाई करना है। बहुत ज़्यादा अभी हौच पौच नहीं करना है क्योंकि मैंने पहले भी बोला है कि हम लोग स्टार्टिंग से एडवांस तक जाएंगे, डायरेक्ट एडवांस नहीं करेंगे क्योंकि हमारा चैनल का मोटिव है कि आप सीखो। अगर आप सीखना चाहते हो तो, अगर आपके पास बजट नहीं है तो आप हमारे चैनल पे आओ, सीखो। अगर आपको प्रॉब्लम होता है तो क्वेश्चन राइज करो, जहाँ तक होगा मैं चाहूँगी कि सॉल्व करूँ। तो इस तरह से बेस लगाना है और ब्यूटी ब्लेंडर को ड्राई रखना है और उसे हल्के हाथों ब्लेंड करना है ताकि जो हमारा प्रोडक्ट है वो हार्श ना दिखे। और ब्लेंडिंग बहुत ज़्यादा ब्लेंड भी नहीं करना है, प्रोडक्ट नहीं हटाना है, इसलिए हम यहाँ पे ड्राई ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करेंगे, वेट ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि वो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट को हटा देता है। हमें यहाँ पे प्रोडक्ट को हटाना नहीं है। तो इस तरह आप हल्के हाथों ब्लेंड करें। मैं अंडर आइज़ भी थोड़ा कंसील कर रही हूँ क्योंकि मैंने फेस पे मेकअप नहीं कर रखा है, तो एक अच्छा लुक दिखे, इस वजह से मैं अंडर आई भी थोड़ा कंसीलिंग करके मैं उसे ब्लेंड कर रही हूँ। अगर आप पूरे फेस पे मेकअप करोगे तो सिर्फ आई के ऊपर का जो पार्ट है उसे वहाँ पे ही अप्लाई करना है और उसे ही ब्लेंड करना है।
ओके, ये डन हुआ। जैसे कि हम लोग हमेशा, जैसे कि मैं हमेशा रेवोल्यूशन का ही पैलेट अभी दिखाती हूँ तो मैंने आज भी उसी का लिया है। ये न्यूड सेट का है। मैं यहाँ पे क्रीज एरिया में लाइट ब्राउन कलर डिपॉजिट करके सर्कुलर मोशन में ब्लेंड करूँगी, जैसे मैं हमेशा बताती हूँ, क्योंकि टेक्निक तरीका है जो कभी नहीं बदलता है। आप कोई भी Eyemakeup करो, जो टेक्निक होता है वो सब पे लागू होता है। सो ये भी ये भी टेक्निक पहले जैसा ही है। अगर आपने मेरा प्रीवियस वीडियो Eyemakeup को देखा होगा तो तो हर Eyemakeup में सेम ही टेक्निक रहता है। कुछ कुछ प्रोसेस चेंज होते हैं कुछ प्रोडक्ट चेंज होते हैं। अगर हैवी करते हैं तो हैवी प्रोडक्ट डालते हैं, लाइट करते हैं तो कम प्रोडक्ट का यूज़ करते हैं। बस इसका ही चेंजिंग आती है। आप जितना प्रैक्टिस खुद से करोगे आपको खुद समझ आएगा। जिस तरह से आप दिन प्रतिदिन प्रैक्टिस करोगे आपको खुद समझ आएगा कि आप कहाँ गलत जा रहे हो, कहाँ सही जा रहे हो, किस तरह ब्लेंड होना चाहिए, किस तरह नहीं होना चाहिए। हम एक माध्यम बन सकते हैं आपको सिखाने का, हम आपको आकर हाथ पकड़ कर नहीं सिखा सकते हैं, क्योंकि हमारे ये ऑनलाइन क्लासेस है, मैं ऑफलाइन नहीं सिखाती हूँ। तो आपको टेक्निक देखना है और प्रैक्टिस करना है, क्योंकि कहीं भी आप सीखते हैं, कहीं भी आप पैसे इन्वेस्ट करते हैं। मैं ये नहीं बोलती कि आप ऑफलाइन में पैसे इन्वेस्ट नहीं करो, करो, वो अच्छे से आपको प्रैक्टिस करवाएंगे और ये चीज़ ही प्रैक्टिस का है। अगर आप खुद से भी प्रैक्टिस कर रहे हो तो सेम सेम ही रिज़ल्ट मिलेगा आपको। बस आपको थोड़ा कंसंट्रेट करके वीडियो देखना है, टेक्निक सीखना है। आप खुद पे अप्लाई करो, दो बार, चार बार, पाँच बार प्रॉब्लम आएगी, पर आपको result end of the day काफ़ी अच्छा होने वाला है। ये मैं रेवोल्यूशन का कलर पैलेट यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे मैं पिंक और रेड का कॉम्बिनेशन करने वाली हूँ। तो मैं यहाँ पे पिंक कलर को क्रीज लाइन में डिपॉजिट कर अपर डायरेक्शन में इसे ब्लेंड करूँगी। तो आप भी इस तरह से ब्लेंड करें। आपको एक साथ बहुत सारा प्रोडक्ट नहीं लेना है, आपको थोड़ा-थोड़ा प्रोडक्ट लेना है, डिपॉजिट करना है और उसे सर्कुलर मोशन में ब्लेंड करना है। मैं हमेशा बताती हूँ, एक बार बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं लेना है। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है, अगर आपको कुछ सीखने का चाहत है, आप कुछ सीखना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, आप उस वीडियो को मिस ना करें। उसके लिए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारा वीडियो अपलोड होते आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को शेयर नहीं किया है तो शेयर करें, लाइक करें और अपना एक्सपीरियंस बताएं। आपके लिए हम इतना मेहनत करते हैं, आप भी कुछ हमारे लिए करें, मुझे अच्छा लगेगा, मैं खुद प्रेरित होंगी और, और मैं Eyemakeup का वेरिएशन लेके आऊँगी।
इस तरह से इसे ब्लेंड करना है कि मैं डाउनवर्ड डायरेक्शन में ब्लेंड नहीं कर रही हूँ क्योंकि हम लोग यहाँ सेकेंड बार कंसील करेंगे तो बहुत ज़्यादा डाउनवर्ड ब्लेंड करने का ज़रूरत ही नहीं है, टाइम वेस्ट होगा, प्रोडक्ट वेस्ट होगा। तो बस इसे क्रीज लाइन का थोड़ा नीचे और ऊपर तक का ब्लेंड करेंगे। ऊपर बहुत लाइट कलर ब्लेंड करना है। पिंक लेने के बाद मैं यहाँ पे बहुत लाइट पिंक या फिर ब्राउन कलर लेके मैं अपर डायरेक्शन में ब्लेंड करूँगी ताकि जो हमारा दो प्रोडक्ट का लेयर होता है वो डिपॉजिट ना दिखे, हर एक चीज़ ब्लेंड फॉर्म में दिखे। इस तरह से कट क्रीज लाइन होता है वहाँ तक करना है। अगर आपको नहीं आता है तो इस तरह से आप प्रोडक्ट लगाएं और ऊपर की ओर दिखे। यहाँ पे एक लाइन आपको दिख जाएगा, जैसे कि यहाँ पे लाइट लाइन दिख रहा है, वहाँ से कट क्रीज बनाना है। इस तरह से आप आराम आराम से बनाएं, बहुत ज़्यादा हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है। Eyemakeup बहुत ब्यूटीफुल पार्ट है हमारे फेस का, अगर वो अच्छा बनता है तो फुल मेकअप कंप्लीट हो जाता है। तो आप आराम से करें। इस तरह आप एक लाइन ड्रॉ करें क्रीज एरिया से लेकर। Inner corner and outer corner तक इसे ज्वाइन करना है। मैं शॉर्ट्स वीडियो में भी टेक्निक बताते रहती हूँ, तो आप उसे भी मिस ना करें, आप उसे देखें, आपको बहुत जानकारी मिलेगी, आपके, आपके लिए अच्छा होगा। आप जाएं देखें, आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें। इस तरह से अप्लाई करना है। मैं वीडियो को बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं कर रही हूँ, जैसे मैंने यूज़ करा है बिल्कुल नॉर्मल मोड में वीडियो है, क्योंकि मुझे सिखाना है तो मैं बहुत नॉर्मल स्पीड में इसे रखा हूँ। इस तरह से हल्के हाथों इसे ब्लेंड करना है ताकि हार्श ना रहे, बिल्कुल यह स्मूथ हो जाए, बेस हमारा स्मूथ हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।